हालो फ्रेंज मैं हूँ जर्णा और आप सब का मेरे यूटूब चैनल मिसेज जर्णा में स्वागत है आज का रेसिपी स्टाट करने से पहले अगर आप ने है मेरे चलने पर तो जल्दी से सस्क्राइब कर ले और बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पहले मिल पाए और आप चलनी से वीडियो देख पाए आज मैं होममेड कुकीज बिस्किट बनाने वाली हूं वह भी कडाई में तो चलिए स्टाट करता है बिस्किट बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए सबसे पहले तो मैंने एक बर अगर आपको सोडा पसंद नहीं है तो खाने वाला सोडा नहीं भी डाल सकते हैं मैं बस एक पिंच सोडा डाल रही हूँ में ऑर अच्छे से मिक्स कर लेती हूं आप एक धकन वनेला एसंस टाल दि कुश्च में समयल घंस सकते हैं और शयासते मिस्ट कर सकते हैं अब मैं थोड़ा थोड़ा घी लेकर अचे से ुसमें मिक्स कर दूंगे घी के जगा रिफाइंड आयल भी उजब उसकते हैं बटर भी उसकते हैं बस उसे हलका सा मेल्ट कर ले बटर को अब मैं थोड़ा थोड़ा करके इसको डाल के अच्छा सा एक डू बना लेती हूँ पानी तो बिल्कुल ना डाले नहीं तो हमारी बिस्किप ज्यादा खासता नहीं बनेंगे और खाने में अच्छा नहीं लगेंगे तो बिल्कुल कंज इस तरह से आपको भी इसी तरह से बनाना है मैंने इसे एक भून-बिषma पानी नही topics अगर आपके पर उवन है और आप कडाई में नहीं बनाना चाहते हैं तो कुजिस तरह का आपाट पसंद विश्कीट का ऊस तरह से सकते हैं इसमें दू तरह का सेप बनाने वाली हो gymnast दो सरकल बनाने वाली हूँ और एक स्क्वायर सेफ का बनाने वाली हूँ आप कुछ इस तरह का सुविदा लगे आप उसे बना ले और मैं उसके उपर चाकू या चमच किसी के साहता से इस तरह से कर्स लगा लोंगी ताकि उसका थोड़ा डिजाइन बन सके और उसके कॉर्ण को काट लोंगी ताकि स्क्वायर सेफ में आ सके अब देखिए इस तरह से इस तरह का से बनाना है उस तरह का बना सकते हैं अगर आपके बिस्किट के कॉर्णर साइड साइड में फट जाए तो उसे अच्छी तरह सा हाथ में लेकर मल मल के उसे गोल कर ले जितना आप उसको म कि म्लड़ाना देना अ मयर व्हल आपको देखिए इस तरह से बना के सरकल्सक्वायर सेटाब को बने लिजर इस कहाँ वाल में और याल से बतार आ मैं गाइज के स्टेंज से बनाने वाली हूं दूसरे वाले स्टेंज से अब का फ्लेम ओण करके गरम होने देंगे मुझे इस कड़ाई का कुछ अच्छा ढखने का नहीं मिला जिससे यर बाहर ना सके तो इसलिए मैंने गमला यूज किया है लेकिन गमला भी हलका लूज था तो मैं इसके उपर एक ओखली रख देती हूँ ताकि यर बाहर ना निकले उपर से ब्रेसर बना रहे है अब मैं बि जो हमें खाने में थोड़ा अच्छा लगेगा अगर आप बिस्किट के ऊपर दूद नहीं देना चाहते हैं तो इसे किप भी कर सकते हैं मारा कडाई गरम हो चुका है अब हम इसके ऊपर अपने बिस्किट रख देंगे तो बिस्किट रखने के लिए मैंने बटर पेपर ल कर दूंगी कि घर में बटर पेपर आसारिन से कैसे बनाएं यह हमारे बहुत काम आते हैं जैसे कि केक बनाएं कोई चीज आपको बेक करना है तो आप उसके नीचे रखें ताकि नीचे चीपक ना जाए और अच्छे से पक पाएं अब मैं इसे ढख के कम से कम 20 मिट के लिए प कर रहे हैं देखिए थोड़ा थोड़ा फूल गया है लेकिन अभी तक हुए नहीं है इसे होने में और 15-20 मिट लगेंगे तो इसे मैं ढख देती हूं और पकने के लिए और 15-20 मिट के लिए रख देती हूं 15 मिट बाद मैंने सारे बिस्किट निकाल लिया है अब देख सकत हैं कितना सुंदर कलर आया है और बटर पीपर के बज़े से देखिए नीचे से चिपका नहीं और कितने अच्छे बने हैं मेरे बिस्किट तो प्लीज लाइक कर देए